Hello friends, welcome to my channel. In this video आप सीखेंगे कि एक वर्कबुक को कैसे हम Password Protect कर सकते हैं। यानी किसी भी बंदे को अगर हम ये वर्कबुक सेंड करें तो वो जैसे ही ओपन करेगा उसको एक Password डालना पड़ेगा, उसके बाद ही वो शीट देख सकता है। ओके, तो ये कैसे होता है ये हम देख लेते हैं। जैसे आपके सामने ये शीट दिख रही है आपको, ओके, तो इसको हमें प्रोटेक्ट करना है। तो अब क्या है, शीट मतलब ये सारी शीटें प्रोटेक्ट हो जाएगी जितनी भी है। ओके, तो आपको क्या करना है, सिंपल सेव एज करते टाइम हमेशा नेम डालना है, पहले किस नाम से सेव करना है आपको। मैंने डाल दिया डेटा सेवन सेवन सेवन। ओके, कुछ भी डाल सकते हैं आप। कहाँ सेव करना है वो भी सिलेक्ट कर दीजिए, टुडे में डाल देते हैं। ओके, डेटा सेवन सेवन सेवन। अब यहाँ आपको क्या करना है, सेव बटन के पास में आपको एक टूल बॉक्स मिलेगा। ओके, तो यहाँ पे टूल्स पे आप क्लिक करेंगे तो आपको मिलेगा एक general option. Okay, general option पे क्लिक करना है आपको और यहाँ आपसे पूछेगा फाइल शेयरिंग, यानी अब password टू ओपन, यानी ओपन करने के लिए कौन सा Password चाहिए हमें और मॉडिफाई करने के लिए कौन सा Password चाहिए, ये हम इजीली एंटर कर सकते हैं। तो ओपन करने के लिए मैं डाल देता हूँ ashish एंड मॉडिफाई करने के लिए डाल देता हूँ varwani। सिंपल। अब हम कर देंगे ओके। अब ये हमसे री एंटर Password पूछेगा, तो हमें सिंपल री एंटर कर देना है Password। नाउ ओके, वापस पूछेगा री एंटर Password टू मॉडिफाई, वो क्या था, V A R W A N I. Okay, तो अब हमारी ये जो शीट है वो Password प्रोटेक्टेड हो जाएगी जब हम सेव करेंगे। ओके, तो हम एक बार क्लोज़ करके वापस ट्राई करते हैं ओपन करने की। तो ये हमने क्लोज़ कर दिया। अब हम करते हैं ट्राई, एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। ये है डेटा सेवन सेवन सेवन, इस नाम से हमने सेव किया था। नाउ ओपन इट. ओपन करते ही ये हमसे पूछेगा Password। ओके, तो ये कह रहा है data seven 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 dot X L S M is protected, कोई दिक्कत नहीं है, हम Password डाल देंगे। नाउ ओके, अब ये पूछेगा enter password for write access और मॉडिफाई। अब ये हमसे क्या कहना चाह रहा है कि आपको अगर सिर्फ शीट यानी वर्कबुक जो है ओपन करके सिर्फ देखनी है, ओके, तो, तो आप रीड ओनली कर दीजिए, ओके। और अगर आपको ओपन करके और मॉडिफाई भी करना है, यानी कुछ डाटा में कुछ चेंज भी करना है, तब आपको वो मॉडिफाई वाला पासवर्ड भी डालना पड़ेगा, ओके। यानी दो पासवर्ड हमने क्रिएट किए थे, एक to open that workbook and second to modify it, okay. तो ओपन वाला तो हमने लिख दिया। अभी हमसे पूछ रहा है कि अगर आपको मॉडिफाई नहीं करना है then you can click on this read only, but अगर हमें मॉडिफाई करना है देन हमें पासवर्ड डालना होगा। तो मॉडिफाई करने के लिए हम पासवर्ड डाल देंगे V A R W A N I, okay. Now click on the okay button. तो अब आप देख सकते हैं ये शीट खुल चुकी है। सिंपल आप एडिटिंग भी कर सकते हैं कुछ भी। और एक बार आपको रीड ओनली से भी खोल के बता देता हूँ तो आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ओके। तो वापस से क्लिक करते हैं और ये हमसे पूछेगा सबसे पहले ओपन करने के लिए password A S H I S H, okay. अब ये हमसे पूछ रहा है enter password for write access और मॉडिफाई और ओपन और ओपन रीड ओनली, यानी रीड ओनली से भी हम खोल सकते हैं, तो हम इस ऑप्शन के साथ जाते हैं अब, ओके। तो आप देख सकते हैं ये खुल गया। बट अब अगर हमें इसमें कुछ एडिटिंग करनी है, लाइक इसकी जगह हमें कुछ ऐसा लिखना है, अब इसमें क्या होगा ना, हम इसको सेव करेंगे ना जब, ये देखिए इसको जैसे ही हमने सेव किया, we can't save data access because the file is read only, okay. तो आप चेंज कर तो पाएंगे अपनी तसल्ली के लिए, बट आप जब सेव करेंगे ना तो वो जो चेंज आपने किया है वो सेव होगा ही नहीं, ओके। तो this is the main benefit. आपको अगर किसी को सिर्फ शीट रीड करने के लिए देनी है, यानी एनालाइज करने के लिए देनी है, then you can send to them, okay. But आपको अगर ये डर लग रहा है कि वो कुछ चेंज नहीं कर दे, तो आप ये पासवर्ड प्रोटेक्ट करके सेंड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सिंपल ओपन का पासवर्ड भी डालना है, मॉडिफाई का पासवर्ड। ओपन का पासवर्ड आप दे दीजिए उसे, अगर आपको और ज़्यादा सिक्योरिटी मेंटेन करनी है तो ओपन का पासवर्ड दे दीजिए। वो जैसे ही ओपन का पासवर्ड डालेगा वो मॉडिफाई के लिए भी पासवर्ड मांगेगा और उसको कहिएगा कि रीड ओनली पे क्लिक कर दे। तो रीड ओनली पे तो आप देख सकते हैं किसी भी तरह की एडिटिंग वो कर तो पाएगा, बट ये जो सेव करेगा ना तो उसको एरर शो हो जाएंगे, ओके। यानी सेव वो होगी ही नहीं change, because it is the file is read only, यानी आप सिर्फ इसको रीड कर सकते हैं या देख सकते हैं, ओके। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे एक वर्कबुक को प्रोटेक्ट कर सकते हैं दो तरह से, एक ओपन करने के लिए पासवर्ड, दूसरा मॉडिफाई करने के लिए पासवर्ड, ओके। तो टोटल दो पासवर्ड हमने अप्लाई किए इस वर्कबुक पे।